दोस्तों भारत सरकार के पंद्रह ऐसे कार्ड, जो कार्ड दोस्तों अगर आप बनवा लेते हैं तो गवर्नमेंट का कोई भी ऐसा योजना नहीं है, कोई भी ऐसा स्कीम नहीं है जिसका आपको लाभ ना मिले। सभी योजना सभी स्कीम का आपको आसानी से लाभ मिलेगा अगर आप ये पंद्रह कार्ड बनवा लेते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि पंद्रह कार्ड बनवाने के लिए आपको ज्यादा समय भी नहीं लगता, पांच से दस मिनट का समय लगता है। आसानी से दोस्तों यह पंद्रह कार्ड सभी लोग बनवा सकते हैं। और एक बार दोस्तों आपका ये सभी कार्ड बन गया तो गवर्नमेंट के सभी योजना सभी स्कीम का आपको लाभ आसानी से मिलना शुरू हो जाएगा। तो कौन कौन से हैं वो कार्ड जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको उन पंद्रह कार्ड के बारे में बता देता हूं जिस कार्ड को अगर आप बनवा लेते हैं तो आपको सरकार की तरफ से हर एक योजना हर एक स्कीम का आसानी से लाभ मिल जाएगा। इसमें कोई भी आपको दिक्कत परेशानी नहीं होगी। सबसे पहला जो कार्ड है दोस्तों वह है ayusman card. जैसा कि आप जानते हैं ये जो ayusman card होता है, एक बार अगर आपका बन गया तो ऐसे में आप किसी भी सरकारी व प्राइवेट हॉस्पिटल में पांच लाख रुपए तक का बिल्कुल फ्री में इलाज करवा सकते हैं। उसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना होगा, यानी कि सालाना पांच लाख रुपए तक का आपका बिल्कुल फ्री में इलाज हो जाएगा सरकारी व रजिस्टर्ड प्राइवेट हॉस्पिटल में। अब ये जो कार्ड है ना दोस्तों, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से बनता है। ऑनलाइन आप मात्र पांच मिनट में बना सकते हैं इस कार्ड को। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने कई वीडियो बना रखी है, तो ऐसे में दोस्तों आप उस वीडियो को देखकर आसानी से अपना जो ayusman card है उसे बना सकते हैं। और एक बार दोस्तों आपका ayusman card बन गया तो उसे ऑनलाइन ही आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं सरकारी व प्राइवेट हॉस्पिटल में। तो ये कार्ड दोस्तों आपके लिए बहुत ही जरूरी है, तो जल्द से जल्द आप लोग इस कार्ड को बनवा लीजिए। और इस कार्ड को बनाने का पूरा प्रोसेस मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता रखा है, आप मेरे चैनल पर देखेंगे तो वहां पर आपको वीडियोस देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये एक पहला कार्ड हो गया। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा कार्ड है वो है आभा कार्ड। आभा कार्ड यानी कि दोस्तों आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, या इसे आप हेल्थ id card भी कह सकते हैं। यह एक ऐसा कार्ड होता है जो गवर्नमेंट द्वारा जो है बनाया जाता है। इस कार्ड में दोस्तों मरीज की पूरी हिस्ट्री होती है कि मरीज को क्या क्या दिक्कत है, कौन कौन सी बीमारी है, कौन कौन सा दवा चल रहा है, यानी कि हर एक चीज दोस्तों आपका इस कार्ड के अंदर लिस्टेड होगा, यानी कि मौजूद होगा। जब भी दोस्तों आप किसी भी हॉस्पिटल में जाएंगे ना तो वहां पर बस आपको ये कार्ड दिखाना होगा। जैसे आप ये कार्ड दिखा देंगे आपके बारे में दोस्तों पूरा उस डॉक्टर को पता चल जाएगा कि आपको कौन कौन सी बीमारी है, कौन कौन सा दवा चल रहा है, हर एक चीज दोस्तों पूरा आपका हेल्थ हिस्ट्री उसको जो है दिख जाएगा। तो ये कार्ड भी दोस्तों आप ऑनलाइन ही बना सकते हैं। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने कई वीडियो बना रखा है, तो उस वीडियो को देखकर आसानी से आप अपने मोबाइल फोन से या फिर लैपटॉप से इस कार्ड को बनवा सकते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर आता है e shram card. E shram card दोस्तों भारत सरकार द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है और आज के समय में दोस्तों जो लोग e shram card बनवा ले रहे हैं उनको सरकार द्वारा आर्थिक सहायता दी जाती है। यानी कि अगर दोस्तों आपकी फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है तो ऐसे में दोस्तों गवर्नमेंट आपको इस कार्ड के जरिए बोल सकते हो ना आर्थिक मदद करती है, यानी कि कुछ पैसे भेजती है जिससे आप अपना बोल सकते हो ना घर चला सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो e shram card है ये भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ये कार्ड दोस्तों सिर्फ आप अपने आधार कार्ड के जरिए बनवा सकते हैं। ये भी बनाना काफ़ी ईजी है, इसके ऊपर भी मैंने कई वीडियो बना रखा है, तो उसे देखकर आसानी से आप अपना e shram card भी बनवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों चौथे नंबर पर आता है मानधन योजना कार्ड। इस योजना कार्ड को अगर आप बनवा लेते हैं तो आपको तीन हजार रुपये तक का पेंशन मिल सकता है। यह पेंशन मजदूरों की कंट्रीब्यूशन के आधार पर मिलता है। इस स्कीम का लाभ लेने के लिए आपको हर महीने पचपन रुपए से लेकर दो सौ रुपए तक का योगदान करना होगा। इसमें योजना में पचास फीसदी लाभार्थी और पचास फीसदी गवर्नमेंट का योगदान होता है। उसके बाद आगे चलकर दोस्तों आपको जो है इसका पेंशन दिया जाता है। तो ये कार्ड दोस्तों आप ऑनलाइन और ऑफलाइन बनवा सकते हैं। आगे चलकर दोस्तों ये कार्ड आपके बहुत ही ज़्यादा काम आ सकता है। उसके बाद दोस्तों पांचवें नंबर पर आता है labour card. अगर आप दोस्तों labour card को बनवा लेते हैं और आप बेरोजगार हैं तो सरकार द्वारा दोस्तों आपको रोजगार दिया जाता है। उसके साथ ही साथ दोस्तों कई अलग स्कीमों के लाभ दिए जाते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि इस कार्ड को बनवाने के साथ ही दोस्तों आपका जो है दुर्घटना बीमा भी बन जाता है। किसी दुर्घटना में मौत हो जाती है तो सरकार द्वारा एक लाख रुपए तक की आर्थिक सहायता की जाती है और सामान्य मौत होती है तो ऐसे में तीस हजार रुपए तक की आर्थिक सहायता की जाती है। तो ये कार्ड दोस्तों कितना इंपॉर्टेंट है इसी से आप समझ सकते हैं। इस कार्ड को दोस्तों आप ऑफलाइन बनवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो अगला कार्ड है ncs card, यानी कि national career service card. इस कार्ड को बनवाने का मकसद यही होता है कि दोस्तों इस कार्ड में आपका पूरा का पूरा डाटा रिज्यूम टाइप का जो है मौजूद होता है, जिससे दोस्तों आप किसी भी जॉब के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं और आसानी से दोस्तों आपको जॉब मिल जाता है। ये कार्ड भी दोस्तों आप ऑनलाइन ही बना सकते हैं कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से। मात्र पाँच मिनट में दोस्तों ये कार्ड बन जाता है। इसके ऊपर मैंने कई वीडियो बना रखी है, तो उस वीडियो को देखकर आसानी से आप अपना ncs card को बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सातवें नंबर पर जो कार्ड आता है वह है जीवन ज्योति बीमा योजना कार्ड। इस कार्ड को अगर आप बनवा लेते हैं तो एक प्रकार से आपका बोल सकते हो ना बीमा कार्ड बन चुका है। मतलब कि अगर किसी भी कारण से आपकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसे में दोस्तों आपको यहाँ पर दो लाख रुपए तक का जीवन सुरक्षा कवर मिलेगा। तो ये काफी एक बोल सकते हो ना इंपॉर्टेंट कार्ड है। तो इस कार्ड को भी दोस्तों आप आसानी से बनवा सकते हैं। ये कार्ड गवर्नमेंट द्वारा बनाया जाता है। इस कार्ड को ऑनलाइन और ऑफलाइन बनवा सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन होता है इस कार्ड को बनवाने में तो नीचे comment बॉक्स में मुझे comment करके बता सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आठवें नंबर पर आता है voter I D card. Voter I D card दोस्तों एक प्रकार से आपका आईडी कार्ड भी होता है, जिसे दोस्तों आप डॉक्यूमेंट की पर्पस पे कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बार दोस्तों आपका यह कार्ड बन गया तो आप वोट भी दे सकते हैं। ये दोस्तों कार्ड जो है सत्रह साल उम्र के बाद दोस्तों आसानी से आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से बना सकते हैं। वैसे voter id card कैसे बनता है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को देखकर आसानी से आप अपना voter id card online ही बना सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
और ऑनलाइन ही दोस्तों आप अपना voter I D card download भी कर सकते हैं, समझ गए। इसके बाद दोस्तों नौवें नंबर पर आता है आधार कार्ड। आधार कार्ड के बारे में मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते ही हैं आधार कार्ड आज के समय में कितना इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, कितना इंपॉर्टेंट I D card बन चुका है। हर जगह पर दोस्तों हमसे आधार कार्ड ही मांगा जाता है। आधार कार्ड को बनाने का जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन है। ऑनलाइन दोस्तों आपको फॉर्म भरकर अप्लाई करना होता है, लेकिन फोटो क्लिक कराने के लिए या फिर बायोमेट्रिक देने के लिए उसके लिए दोस्तों आपको आधार सेंटर ही जाना पड़ता है, ठीक है। तो एक प्रकार से आप ये भी कह सकते हैं कि पूरा प्रोसेस इसका ऑफलाइन ही है। तो आप एक बार दोस्तों आधार कार्ड बनवा लेते हैं तो बहुत सारे जो गवर्नमेंट की स्कीम है, योजना है, उसका दोस्तों आपको लाभ मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो आधार कार्ड अगर आपका नहीं बना है तो जल्द से जल्द आप लोग बनवा लीजिए। उसके बाद दोस्तों दसवें नंबर पर आता है पैन कार्ड। पैन कार्ड के बारे में भी ज़्यादातर लोगों को पता होगा। अगर आप बिजनेस करते हैं या फिर बैंक अकाउंट ओपन करवाते हैं तो ऐसे में दोस्तों पैन कार्ड बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। या फिर अगर आप ऑनलाइन अर्निंग करते हैं और आपका पैसा डॉलर में आता है तो ऐसे में दोस्तों उसे इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करने के लिए भी पैन कार्ड ही ज़रूरी होता है, बिना पैन कार्ड के नहीं होगा। तो ऐसे में आप सोच सकते हैं जो पैन कार्ड है वो आपके कितना ज़्यादा काम आ सकता है। पैन कार्ड को दोस्तों आप पूरी तरह से ऑनलाइन और ऑफलाइन भी बनवा सकते हैं। अगर आप ऑफलाइन नहीं बनवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन कैसे पैन कार्ड बनता है इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को देखकर आसानी से आप अपना पैन कार्ड घर बैठे ही बना सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई कंफ्यूजन होता है तो आप नीचे comment कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। उसके बाद दोस्तों ग्यारहवें नंबर पर आता है job card, जिसे दोस्तों मनरेगा job card भी कहा जाता है। इस कार्ड को अगर आप बनवा लेते हैं तो सरकार द्वारा दोस्तों आपको हर दिन का रोजगार दिया जाता है। तो ये बोल सकते हो काफ़ी फायदेमंद का job card है, जिसे ज़्यादातर लोग गांव में मीन्स बोल सकते हैं जो पिछड़े इलाके हैं वहां पर दोस्तों इस कार्ड को ज़्यादातर बनाया जाता है। और इस कार्ड को बनाने का फ़ायदा यही है कि आपको हर दिन का जो है रोजगार दिया जाता है। इस कार्ड को बनाने का जो प्रोसेस है वो ज़्यादातर ऑफलाइन ही यह कार्ड बनता है। ऑनलाइन कई कई स्टेट में ये कार्ड भी बनता है, ठीक है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्रोसेस है, लेकिन कई कई स्टेट में सिर्फ ये कार्ड ऑफलाइन ही बनाया जाता है। तो आपको चेक कर लेना है आपके स्टेट में कैसे इस कार्ड को बनाया जाता है। उसके बाद बारहवें नंबर पर आता है ई संजीवनी ओ पी डी कार्ड। इस कार्ड को बनाने का मकसद यही है कि आपका पूरा का पूरा जो मतलब कि जैसे कि आपको कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते, ऐसी कंडीशन है, तो दोस्तों आप इस कार्ड के जरिए ऑनलाइन ही डॉक्टर से सलाह मशवरा ले सकते हैं। उनके द्वारा बताए गए दवाई को आप खा सकते हैं, मेडिकल पर दिखाकर उनको जो है रिसिप्ट देंगे तो उससे दवाई ले सकते हैं। यानी कि पूरा का पूरा दोस्तों आपका जो काम है वो ऑनलाइन ही टाइप का हो जाता है, समझ गए। तो ये एक प्रकार से दोस्तों आपके काफ़ी ज़्यादा काम आ सकता है ऐसे कंडीशन में जब आप हॉस्पिटल या फिर दवाखाना नहीं जा सकते, आप घर से ही दोस्तों अपना इलाज करवाना चाहते हैं, तो इस पे दोस्तों आप डॉक्टर की सलाह मशवरा ले सकते हैं इस कार्ड के जरिए।
उसके बाद तेरहवें नंबर पर आता है my gov card. ये जो my gov card है ना, इस कार्ड को बनाने का मतलब ये है कि आपको गवर्नमेंट द्वारा जितने भी स्कीम होंगे, जितने भी योजना लॉन्च किए जाएंगे, उस सब का दोस्तों मैसेज द्वारा आपको बता दिया जाएगा। तो इससे दोस्तों आपसे कोई भी योजना, कोई भी स्कीम नहीं छूटेगा, आप आसानी से सबका जो है लाभ ले पाएंगे। तो ये कार्ड भी दोस्तों आप लोग ऑनलाइन ही बना सकते हैं। दो से तीन मिनट में दोस्तों आपका ये कार्ड जो है बन जाता है। my gov के पोर्टल पर आप जाके इस कार्ड को बनवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों फोर्टीन नंबर पर आता है ration card. Ration card दोस्तों अगर आप बनवा लेते हैं तो आपको महीने के राशन गवर्नमेंट द्वारा दिया जाता है, जिसमें गेहूं, चावल और कई जगहों पर तो दोस्तों शक्कर भी दिया जाता है, दाल भी दिए जाते हैं और तेल भी दिया जाता है। तो ऐसे में दोस्तों आपको राशन कार्ड से काफ़ी ज़्यादा महीने के जो है राशन मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही कम प्राइस में होते हैं, जिसके लिए कई कई स्टेट में तो ये बिल्कुल फ्री भी होता है। तो ऐसे में आप लोग जल्द से जल्द अपना जो राशन कार्ड है उसे भी बनवा लीजिए। राशन कार्ड बनाने का जो प्रोसेस है वो भी दोस्तों ऑनलाइन और ऑफलाइन है। ज़्यादातर आज के समय में दोस्तों ऑनलाइन ही राशन कार्ड बनाया जा रहा है, तो आप ऑनलाइन ही राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना रखा है कि कैसे आप ऑनलाइन राशन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, तो इस वीडियो को देखकर दोस्तों आसानी से आप अपना राशन कार्ड बनवा सकते हैं। उसके बाद पंद्रहवें नंबर पर यानी कि लास्ट जो कार्ड आता है वह है दोस्तों किसान क्रेडिट कार्ड। किसान क्रेडिट कार्ड यानी कि अगर आप एक किसान हैं और इस कार्ड को अगर आप बना लेते हैं तो आसानी से दोस्तों आपको लोन मिल जाता है खेती करने के लिए, या फिर किसी और कारण से आप आसानी से इस कार्ड के जरिए लोन ले सकते हैं। ये एक प्रकार से क्रेडिट कार्ड है, इस कार्ड के जरिए आपको लोन मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब आप लोन चुकाएंगे तो उसके लिए दोस्तों आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है। जितना आप लोन लेंगे उतना ही दोस्तों आपको पैसे देने होते हैं। तो आप भी समझ सकते हैं इस कार्ड का महत्व कितना ज़्यादा आपके ये काम आ सकता है, कितना ज़्यादा ये फायदेमंद है। तो ये टोटल दोस्तों पंद्रह कार्ड हैं, जिसे अगर आप बनवा लेते हैं तो आपको अलग अलग प्रकार के गवर्नमेंट द्वारा लाभ दिए जाते हैं और कोई भी ऐसा योजना, कोई भी ऐसा स्कीम नहीं रहेगा जो आपसे छूट जाए। समझ गए? तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.